अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह, welcome back to our channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। तो आज मैं आपके सामने सी के ऊपर एक और अपडेट लाया हूँ, तो वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखें। वीडियो जो है जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं जम्मू कश्मीर की यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर बात करने वाला हूँ, जहाँ जिन यूनिवर्सिटीज़ ने जो है सी यू ई टी टेस्ट में जो है वो पार्टिसिपेट करना है। तो मैंने आपको लिस्ट जो है प्रोवाइड की थी WhatsApp Group में भी, Telegram ग्रुप में भी और Instagram पे मैंने पोस्ट भी डाली थी कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जम्मू कश्मीर से जो सी यू ई टी के C U E T U G test के लिए जो है पार्टिसिपेट करने जा रही हैं 2023 Session के लिए। तो एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि अगर यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम बात करें तो जम्मू से जो है Central University of Jammu जो कि सांबा में है, ये भी यूनिवर्सिटी सी यू ई टी के अंडर इस बार एडमिशन देगी। और उसके अलावा जो हमारी क्लस्टर यूनिवर्सिटी है, ClusterUniversity of Jammu, ये भी जो है सी यू ई टी में पार्टिसिपेट करेगी इस बार। और government college for women parade ground Jammu, जो वुमेन कॉलेज हमारे पास है परेड ग्राउंड के पास में जो कॉलेज है, वो भी इस बार जो है पार्टिसिपेट करेगा सी यू ई टी टेस्ट में। और उसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू भी जो है पार्टिसिपेट करने जा रहा है। तो यहाँ पर जो है पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन का मतलब क्या है मैं आपको पूरा बता दूँ। कश्मीर की भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं, कश्मीर की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें जो है Central University of कश्मीर जो है Central University of कश्मीर भी पार्टिसिपेट करने आ, करेगी सी यू ई टी में। और उसके अलावा ClusteruniversitySrinagar, ये सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं इस बार जो है सी यू ई टी में पार्टिसिपेट करने वाली हैं। तो इसका मतलब क्या है कि पार्टिसिपेट करने वाली हैं, जैसा कि मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पर ClusteruniversityJammu या ClusteruniversitySrinagar की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है एडमिशन के लिए अपना प्रोसेस अपना प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होता था जून जुलाई के महीने में, और आपको जो है एग्ज़ाम आपको जो है admission form fill करना होता होता था ऑनलाइन। तो उसके बाद जो है आपकी काउंसलिंग होती थी। लेकिन इस बार ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो जिन स्टूडेंट्स ने जो है ClusteruniversityJammu, ClusteruniversitySrinagar, parade ground college, जो भी जितने भी कॉलेजेस हैं यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के अंडर, जिन्होंने भी एडमिशन लेनी है अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए, उनको जो है इस बार सी यू ई टी के लिए रजिस्ट्रेशन करनी है और रजिस्ट्रेशन के बाद एंट्रेंस में पार्टिसिपेट करना है। और मैं आपको बता दूं कि जो हमारी ClusteruniversityJammu या श्रीनगर, इन्होंने जो है पहली बार जो है सी यू ई टी में पार्टिसिपेशन करनी है। तो इस बार जो है जिन्होंने भी मैं आपको अब सिंपल से बता दूं कि अगर किसी ने साइंस कॉलेज, एक कॉमर्स कॉलेज और गांधीनगर कॉलेज में एडमिशन लेनी होगी या Prade Women College में एडमिशन लेनी होगी, तो उसके लिए जो है सी यू ई टी में पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। तो आप जो है सी यू ई टी की रजिस्ट्रेशन कर लें। सी सी यू ई टी की रजिस्ट्रेशन उसकी डेट जो है मैंने इससे पहले की वीडियो में बताया बता दिया है कि सी यू ई टी क्या होता है, कब इंपॉर्टेंट डेट्स होती हैं और सिलेबस क्या रहता है, किस तरीके से आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, वो सारा कुछ मैंने इससे जो पहली वाली वीडियो है सी यू ई टी के ऊपर मैंने उसमें डिस्कस किया हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट्स जम्मू कश्मीर से, खासकर जो जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, वो हमारे WhatsApp Group में भी ज्वाइन हो जाएं और उसके अलावा Telegram ग्रुप और Instagram पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हम आपको आपको जो है पूरी हेल्प करने के लिए तैयार हैं। कहीं पे भी, कहीं पर भी आपको प्रॉब्लम हो जाएगी आप हमें मैसेज कर सकते हैं।
तो जिन स्टूडेंट्स ने जो है एडमिशन लेनी है, अब जो है बहुत सारे इस बार अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, यहाँ पर अभी पेपर जो है वो पेंडिंग है, चाहे वो JKBOSE के स्टूडेंट्स हो या CBSE के स्टूडेंट्स हो, अभी उनका रिज़ल्ट, अभी उनके पेपर जो है वो पेंडिंग है। लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने जो है आगे एडमिशन लेनी होगी तो उनको जो है रिज़ल्ट अवेटेड कैटेगरी में अपना फॉर्म फिल करना होगा, क्योंकि जब रिज़ल्ट आएगा, रिज़ल्ट जो है अप्रैल मई के महीने में आएगा और इसका जो CUET का जो टेस्ट होगा वो जून जुलाई में होगा। तो उस तो जो भी स्टूडेंट्स अभी ट्वेल्थ के पेपर दे रहे हैं वो भी अपना फॉर्म साथ साथ में फिल करें और रिज़ल्ट अवेटेड कैटेगरी में जो है अपना फॉर्म फिल करें। तो क्योंकि बाद में जो है इसकी डेट जो है एक्सटेंड नहीं होगी, क्योंकि अगर आप पेपरों के बाद सोचेंगे कि मैं जो है पेपर्स दे के जो है अगर उन्होंने साइंस कॉलेज एग्जांपल के तौर पर किसी स्टूडेंट ने जो है साइंस कॉलेज में एडमिशन लेनी होगी और वो ट्वेल्थ के पेपर के बाद जो है वो वेट करेगा फिर कि कब फॉर्म आएंगे, लेकिन उस टाइम आपको जो है डेट नहीं मिलेगी, उस टाइम आपको कोई पोर्टल नहीं मिलेगा रजिस्ट्रेशन के लिए। तो उससे अच्छा है कि आप पहले ही अपनी रजिस्ट्रेशन करा दें CUET के अंडर। और CUET का पोर्टल जो कि आप देख सकते हैं, मैंने अपना ये इंटरफेस जो है आप देख पा रहे हैं कि CUET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिलेगी और पूरे जो टेस्ट के रिलेटेड जितनी भी बातें हैं आपको यहाँ पर सब मिल जाएगा, सिलेबस से लेके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कितनी सीट्स हैं और कहाँ से जो है आपने फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले जो भी स्टूडेंट्स, जिस स्टूडेंट्स ने जो है जिस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना होगा, जिस यूनिवर्सिटी की प्रेफरेंस देनी होगी, वो जो है सबसे पहले यूनिवर्सिटी के बारे में थोड़ा स्टडी कर लें कि वहाँ पर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, ट्वेल्थ में कौन-कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। ये सारा मैंने इससे पहले की वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। तो उस वीडियो में आप ज़रूर जाकर जो है वो चेक, चेक करें। और उसके अलावा और फिर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आपको जो है रिप्लाई ज़रूर देंगे। कहीं पे भी आप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप, Instagram, Telegram पे भी हमारा ग्रुप है और व्हाट्सअप पे भी हमारा ग्रुप है। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में जो है वो मिल जाएगा। तो एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स के लिए, जो कि जम्मू कश्मीर की यूनिवर्सिटीज़ हैं जो है इस बार पार्टिसिपेट जो है CUET में करना है। तो अगर हम जम्मू यूनिवर्सिटी की बात करें, जम्मू यूनिवर्सिटी के भी कुछ कोर्सेज जो है इस बार CUET के अंडर हो, होंगे, क्योंकि जम्मू यूनिवर्सिटी जो है अपना एक टेस्ट लेती थी जूट, JUET, तो इस बार जो है जूट नहीं होगा और जूट के, जूट के लिए जो है जूट अब नहीं होगा। और उसके अलावा जो हम एडमिशन प्रोसेस जो है CUET के अंडर जो है वो आ जाएगा। तो यहाँ पर आप जो है जैसा कि मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू को सिलेक्ट किया और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि आप BSc देख सकते हैं, डिग्री BSc है, programme offered bachelors of science in biochemistry. तो यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी मिलेगी और डोमेन सब्जेक्ट जो कि आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम आपने सिलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पर जो है आप सबसे पहले आपने एलिजिबिलिटी चेक करनी है और उसके बाद जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था। यहाँ पर आपको सारा कुछ मिल जाएगा, आप एक बार साइट पे विज़िट करें और अपनी या जो भी यूनिवर्सिटीज़ आपने देखनी है तो उसको, उसका जो है पूरा डेटा आप निकाल सकते हैं। तो पूरा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आके जो है ये सब करना है, क्योंकि बहुत सारी फेक वेबसाइट भी होती हैं जो कि उन पे जो है आपको फेक डिटेल जो है वो दी जाती है। आप जो है हमेशा ऑफ ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है चेक किया करें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।